सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को दसवीं कक्षा की Social Science यानी सामाजिक विज्ञान का ऐसा इंपोर्टेंट vvi objective question बताने जा रहे हैं जो कि आपके Matric board exam 2023 के लिए काफ़ी इंपोर्टेंट है। यदि आप भी दसवीं कक्षा के स्टूडेंट हैं और आप भी सर Matric exam 2023 में देने वाले हैं तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए पहला क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं।
पहला सवाल में कहता है निम्नलिखित में से किसका योगदान सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक होता है। तो आप सभी को बता दें कि सकल घरेलू उत्पाद जो होता है वो जीडीपी का पूरा नाम होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जिसका हिंदी होता है सकल घरेलू उत्पाद। और सकल घरेलू उत्पाद में जो सबसे बड़ा योगदान होता है वो तृतीयक क्षेत्र यानी सेवा क्षेत्र का होता है। उसके बाद में कहता है कि निम्नलिखित में से कौन पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण नहीं है। देखिए सामाजिक, सामाजिक जो कल्याण है यह पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण नहीं है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि बिहार की अधिकतर जनसंख्या जीविका के लिए किस क्षेत्र पर निर्भर रहती है। तो आप सभी को मालूम होगा कि बिहार को एक कृषि प्रधान राज्य और भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है, क्योंकि यहाँ की अधिकतर जनसंख्याएं अपने जीवन यापन करने के लिए कृषि पर निर्भर रहा करती है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चार को देखिए। क्वेश्चन नंबर चार कहता है बैंक एजेंसी का क्या कार्य है। देखिए बैंक एजेंसियों का कार्य होता है ऋण देना यानी ब्याज देना। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पाँच से पूछा गया है कि भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। देखिए भारत की यदि किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक पूछा जाएगा तो गोवा हो जाएगा, और बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है तो पटना हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू हुई थी। आप सभी को बता दें कि भारत में नई आर्थिक नीति सन उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में लागू हुई थी। यहीं पे नई आर्थिक नीति की बात करें तो सबसे पहले रूस में लागू की गई थी लेनिन के द्वारा, और ये सन उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में लागू की गई थी। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सात कहता है राष्ट्रीय मानव विकास में किस राज्य का सर्वोच्चम स्थान है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात का बिल्कुल सही जवाब आपका ऑप्शन बी हो जाएगा जी, यानी केरल का। उसके बाद में कहता है कि सिंगापुर की मुद्रा का क्या नाम है। जिस प्रकार से सऊदी अरब का मुद्रा का नाम रियाल है और इंडिया का जो रुपया है, उसी प्रकार से सिंगापुर यानी यूएस का जो मुद्रा है वो डॉलर है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नौ कहता है कि किस वित्तीय संस्थान द्वारा साख सृजन किया जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जी, भारतीय रिजर्व बैंक, जिसकी स्थापना सन 1935 ईस्वी में मुंबई में की गई थी। उसके बाद में कहता है कि किसने कहा था मुद्रण वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हार्टले विदर्स का यह कथन था।
उसके बाद में कहता है कि भारत में सर्वाधिक रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने वाला कौन सा क्षेत्र है? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट ऑप्शन सी हो जाएगा तृतीयक क्षेत्र, और तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत सेवा क्षेत्र आते हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर बारह को देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह कहता है कि ये तो हो गया विश्व का सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला कार्यक्रम कौन सा है? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा जी, मनरेगा है। उसके बाद में कहता है सरकार द्वारा आवश्यक नियंत्रण तथा प्रतिबंध को हटाना क्या कहलाता है? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। जितने भी ऐसे मकान जो अवैध तरीके से निर्माण किए गए रहते हैं उसको क्या होता है कि राष्ट्रीयकरण करके उसे अतिक्रमण करके उसे हटा दिया जाता है। अगला सवाल कहता है कि विश्व व्यापार संगठन जिसे डब्ल्यू टी ओ हम लोग कहते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी की बात है जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हो गई थी। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखिए कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी? तो देखिए भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हो गई थी। अब अगला सवाल कहता है योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया था। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट ऑप्शन डी हो जाएगा जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है कि भारत में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था पाई जाती है? जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि पूरे विश्व भर में केवल भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ पे मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है। उसके बाद में कहता है poverty in un British rule in India पुस्तक किसके कि, किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल कहता है बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो देखिए बंगाल का जो विभाजन है ना ये सन 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन ने किया था। लेकिन इसी बंगाल के विभाजन के विरोध में एक आंदोलन भी हुआ था जिसका नाम पड़ा बंग बंग आंदोलन। और इसी बंग बंग आंदोलन के फलस्वरूप सन 1911 ईस्वी में बंगाल विभाजन को निरस्त कर दिया गया था। तो यहाँ पे सवाल इस प्रकार से आ सकता है कि बंगाल विभाजन का श्रेय किसे जाना जाता है? तो लॉर्ड कर्जन को। कब हुआ? तो 1905 ईस्वी में। उसके बाद में कहता है कि मेजनी का संबंध किस संगठन से था? तो याद रखिएगा मेजनी का जो संबंध है ये कार्बोनरी संगठन से था। उसके बाद में कहता है कि यूनान को स्व-, कब स्वतंत्रता मिली थी? जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि यूनान पहले तुर्की के अंग के रूप में माना जाता था और बाद में यूनानियों में भी स्वतंत्रता की भावनाओं का उदय हुआ और इस प्रकार से जाकर सन अठारह सौ बासठ, बत्तीस ईस्वी में यूनान को स्वतंत्रता की प्राप्ति हो गई।
उसके बाद में कहता है सेडान के युद्ध में किसकी पराजय हुई थी? जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि फ्रांस और प्रशा के बीच में होने वाला युद्ध सेडान के युद्ध के नाम से जाना जाता है और यह युद्ध सन अठारह सौ सत्तर ईस्वी में सेडान में ही लड़ा गया था, जिसमें फ्रांस की हार हुई थी। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रांस। उसके बाद में कहता है कि रूस में ड्यूमा का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुआ था, जब बंगाल का विभाजन हो रहा था। अब अगला सवाल कहता है अप्रैल थीसिस किसने पेश किया था? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, लेनिन के द्वारा अप्रैल थीसिस को सबसे पहले पेश किया गया था। उसके बाद में कहता है कि विश्व का सबसे पहला समाजवादी देश कौन सा है? आशा करते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी जरूर जानते होंगे। देखिए विश्व का जो सबसे पहला समाजवादी देश है उसे हम लोग रूस कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा रूस। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर छब्बीस को देखिए कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ पे हुआ था। आप सभी को बता दें कि कार्ल मार्क्स का जन्म सन अठारह सौ अठारह ईस्वी में जर्मनी प्रांत के मेघुआ नामक शहर में हुआ था। तो यहाँ पे पूछा गया है कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो जर्मनी में हुआ था। कब हुआ था? तो सन अठारह सौ अठारह ईस्वी में हो गया था। अब चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कहता है वियतनाम की राजधानी कहाँ पे है? तो आप सभी को बता दें वियतनाम की राजधानी है हनोई में, इसलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि समझौते के तहत वियतनाम को दो भागों में बांट दिया गया, जिसका नाम पड़ा उत्तरी वियतनाम और दूसरा का नाम पड़ा दक्षिण वियतनाम। तो आप सभी को बता दें जिनेवा समझौता जो सन 1955 में हुआ था, इसी के तहत वियतनाम को दो भागों में बांट दिया गया, उत्तरी वियतनाम जहां साम्यवादियों की सरकार बनी और दूसरा का नाम पड़ा दक्षिण वियतनाम जहां अमेरिकी समर्थित पूंजीपतियों की सरकार बनी। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या कहता है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव पारित हुआ था? तो याद रखिएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस के द्वारा सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी की बात है, जब लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव की घोषणा की गई थी। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तीस को देखिए। क्वेश्चन नंबर तीस क्या कहता है, सराज, सरासना में किनके नेतृत्व में नमक सत्याग्रह हुआ था? तो ये सरोजिनी नायडू के नेतृत्व में नमक सत्याग्रह हुआ था। अगला सवाल कहता है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की जो स्थापना है वो अठारह सौ छियासठ ईस्वी में हुई थी।
उसके बाद में कहता है कि गद्दर पार्टी की स्थापना कब और किसने किया था? तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि लाला हरदयाल ने, किसने दोस्तों? लाला हरदयाल ने सन 1913 ईस्वी की बात है जब गद्दर पार्टी की स्थापना कर दिया था। तो यहाँ पे एक और नाम लाला हरदयाल तो नहीं दिया गया है, कहता है गदर पार्टी की स्थापना किसने किया था, तो यहाँ पे सोहन सिंह भकना हो जाएगा। अगला सवाल कहता है कि Tata iron and steel company की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि जमशेद जी के द्वारा जमशेदपुर में ही Tata iron and steel company की स्थापना सन 1907 ईस्वी में हुई थी। उसके बाद में कहता है स्पिनिंग म्यूल का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। स्पिनिंग म्यूल का जो आविष्कार है वो जेम्स हारग्रीव ने किया था। फ्लाइंग शटल का मशीन का आविष्कार जॉन के ने किया था। और यहाँ पे यदि पूछा जाएगा कि सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था तो हम्फ्री डेवी हो जाएगा। उसके बाद में कहता है सामंती व्यवस्था के स्थान पर किस प्रकार की शहरी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ गई है? तो यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जी, प्रगतिशील। उसके बाद में कहता है सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के मंदी का सबसे बुरा प्रभाव किस देश को पड़ा था? तो यहाँ पे क्वेश्चन छत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। इस देश, इससे जो आर्थिक मंदी जो सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था, इसे यदि सबसे ज़्यादा किसी को नुकसान पड़ा था, सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा था, तो संयुक्त राज्य अमेरिका को पड़ा था। उसके बाद में कहता है कि न्यू डील का संबंध किस देश से था? देखिए क्वेश्चन सैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, राजनीतिक नीति से था। देखिए जो न्यू डील लागू किया था वो एफ डी रूजवेल्ट ने लागू किया था और इसका मेन मकसद राजनीतिक नीति था। उसके बाद में कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए क्वेश्चन अड़तीस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी की बात है जब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कर दी गई थी। उसके बाद में कहता है मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ पे हुआ हुआ था? I hope हम आशा करते हैं कि इसका आंसर आप सभी ज़रूर जानते होंगे। मुद्रण कला का जो आविष्कार है वो सबसे पहले चीन में हुआ था। छापाखाना का आविष्कार सबसे पहले चीन में ही हुआ था और यही है वो चीन जहाँ पे सबसे पहला पेपर मिल की स्थापना की गई थी। उसके बाद में क्वेश्चन चालीस कहता है प्रथम पेपर मिल की, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आ भी गया कि प्रथम पेपर मिल की स्थापना किस देश में हुई थी, तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा जी, चीन। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तैंतालीस कहता है कि 95 थीसिस के लेखक कौन है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर इकतालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा जी, मार्टिन लूथर किंग जूनियर जो है इस पुस्तक के लेखक हैं। उसके बाद में अगला सवाल कहता है संवाद कौमुदी किस भाषा का समाचार पत्र था? तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जी, बांग्ला भाषा का।
उसके बाद में कहता है कि रूसो कहाँ का दार्शनिक था। हालांकि मैट्रिक एग्जाम पेपर में ये सवाल बहुत बार पूछा गया है, याद रखिएगा रूसो जो था ये फ्रांस का दार्शनिक था। उसके बाद में कहता है कि गोल घर का निर्माण कब किया गया था। मैट्रिक एग्जाम पेपर के लिए ये क्वेश्चन काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सेंटर के एग्जाम पेपर में भी पूछा जा चुका है। देखिए सत्रह सौ छियासी ईस्वी की बात है जब गोल घर का निर्माण पटना में अनाज रखने के लिए कराया गया था। उसके बाद में कहता है कि असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था। देखिए असहयोग आंदोलन का जो प्रस्ताव है ये सितंबर 1920 ईस्वी की बात है जब कलकत्ता अधिवेशन में पारित हुआ था। उसके बाद में क्वेश्चन छियालीस कहता है ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया था। तो क्वेश्चन नंबर छियालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक एम एन राय को माना जाता है। उसके बाद में कहता है कि यंग इटली नामक संस्था की स्थापना किसने किया था। दोस्तों लेनिन के द्वारा यंग इटली नामक संस्था की स्थापना नहीं की गई थी, इनके द्वारा नई आर्थिक नीति लागू की गई थी, लेकिन यंग यूरोप या यंग इटली के संस्थापक मेजनी को माना जाता है। उसके बाद में कहता है कि भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था। दोस्तों आप सभी को बता दें कि भारतीय संविधान सभा का गठन सन 1946 ईस्वी में हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर उनचास को देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर उनचास कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची में है। तो क्वेश्चन नंबर उनचास का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जी, शिक्षा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पचास कहता है संविधान संशोधन हेतु संसद में दोनों सदनों में कितना बहुमत आवश्यक है। तो क्वेश्चन नंबर पचास का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दो तिहाई बहुमत आवश्यक है। उसके बाद में कहता है कि राष्ट्रीय राज पर पंचायती राज प्रणाली की शुरुआत किस समिति के अनुशंसा पर की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बलवंत राय मेहता समिति के अनुशंसा पे। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर बावन कहता है संविधान का कौन सा संशोधन विधेयक पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर बावन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। उसके बाद में कहता है पंचायती राज व्यवस्था का दूसरा स्तर निम्नलिखित में से कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर तिरपन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए पंचायती राज व्यवस्था का दूसरा जो स्तर माना जाता है ये पंचायत समिति को माना जाता है।
उसके बाद में कहता है 1975 में आपातकाल के समय प्रधानमंत्री कौन था? तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि जब 1975 में आपातकाल की घोषणा लागू की गई थी, उस समय में भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। उसके बाद में कहता है कि चिपको आंदोलन का प्रारंभ किस राज्य से हुआ था? दोस्तों आप सभी को बता दें कि उत्तराखंड से ही सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा वन एवं पर्यावरण की सुरक्षा हेतु चिपको आंदोलन की शुरुआत की गई थी। उसके बाद में कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजनीतिक दल है? तो क्वेश्चन नंबर छप्पन का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। देखिए लोक जनशक्ति पार्टी नहीं है, जनता दल यूनाइटेड पार्टी भी नहीं है, कम्युनिस्ट पार्टी भी नहीं है, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल यह एक राजनीतिक दल है। उसके बाद में कहता है कि सूचना का अधिकार आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? तो ये भी मालूम होगा कि राजस्थान से हुआ था। कब हुआ था? तो 1905 में हुआ था। अगला सवाल कहता है महापौर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? दोस्तों आप सभी को बता दें कि महापौर का जो कार्यकाल होता है ये सात वर्षों का होता है। उसके बाद में कहता है हरित क्रांति से किस राज्य को अधिक लाभ हुआ था? दोस्तों आप सभी को बता दें कि जब हरित क्रांति लागू हुआ था तो उस समय हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश सभी राज्यों को काफ़ी ही ज़्यादा लाभ हुआ था। उसके बाद में कहता है कि पानी के निजीकरण के विरुद्ध कहाँ पे संघर्ष हुआ था? देखिए क्वेश्चन नंबर साठ का राइट आंसर बोलिविया हो जाएगा। बोलिविया में जल को लेकर काफ़ी ही ज़्यादा बवाल हुआ था। उसके बाद में कहता है कि भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था लागू की गई है? तो आप सभी को तो मालूम होगा कि बाहर अपने देश भारत में बहुदलीय व्यवस्था लागू है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद में कहता है माधव कुमार किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर बासठ का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेपाल के प्रथम पूर्व जो प्रधानमंत्री का नाम है वो क्या है दोस्तों? माधव कुमार है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर नेपाल हो जाएगा, जो कि ऑप्शन बी में है। उसके बाद में कहता है कि भारत में प्रथम चीनी मिल की स्थापना किस राज्य में की गई थी? तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि भारत में सबसे पहले चीनी मिल की स्थापना बिहार राज्य में की गई थी। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चौंसठ कहता है चरक का संबंध किस देश से था? तो दोस्तों आप सभी को बता दें महर्षि चरक का संबंध भारत देश से था। उसके बाद में कहता है कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? यह एक चिड़ियाघर का नाम है जो आप सभी को बता दें मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। और यही है वो मध्य प्रदेश जहाँ पे सबसे ज़्यादा वन का विस्तार पाया जाता है। उसके बाद में कहता है महासागरीय संसाधनों पर देश का आधिपत्य कितना होता है? तो ये होता है 200 किलोमीटर तक। उसके बाद में है निम्नलिखित में से कौन सा स्वामित्व के आधार पर संसाधनों के वर्गीकरण का प्रकार नहीं है? तो क्वेश्चन का राइट आंसर नवीकरणीय हो जाएगा।
उसके बाद में कहता है किस नदी की उत्पत्ति अमरकंटक से हुई थी? दोस्तों आप सभी को बता दें अमरकंटक से उत्पत्ति किसकी हुई है? तो ये सोन नदी की हुई है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा सोन नदी। उसके बाद में कहता है कि बिहार में कितने प्रतिशत कृषि क्षेत्र है? तो याद रखिएगा बिहार में साठ प्रतिशत क्षेत्रों में कृषि की जाती है। उसके बाद में श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? देखिए श्वेत क्रांति का जो संबंध है ये दूध से था। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर कहता है कि रबड़ की खेती के लिए कौन सी जलवायु उपयुक्त होनी चाहिए? देखिए क्वेश्चन नंबर इकहत्तर का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी समशीतोष्ण जो जलवायु है ये रबड़ की खेती के लिए उपयुक्त जलवायु मानी जाती है। उसके बाद में कहता है कौन सी फसल है जो रबी खरीफ दोनों के रूप में उगाई जा सकती है? तो क्वेश्चन नंबर बहत्तर का राइट ऑप्शन सी हो जाएगा जी मूंगफली को। उसके बाद में कहता है दामोदर घाटी परियोजना का लाभ किन राज्यों को मिलता है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, झारखंड और पश्चिम बंगाल को मिलता है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चौहत्तर कहता है कि निम्नलिखित में से कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है? देखिए लोहा का जो अयस्क का जो प्रकार होता है वो हेमाटाइट, मैग्नेटाइट और सीडेराइट होता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा हेमाटाइट। उसके बाद में कहता है टेक्सोल का उपयोग किस रोग को दूर करने में किया जाता है? तो देखिए टेक्सोल जो होता है हिमाचल प्रदेश में चीर नामक एक पौधा पाया जाता है जिसके पेड़ पत्ती एवं तना से टेक्सोल नामक रसायन निकाला जाता है जो कैंसर के उपचार में कारगर सिद्ध होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा कैंसर। उसके बाद में कहता है बिहार का कौन सा क्षेत्र सूखा प्रवण क्षेत्र माना जाता है? तो ये हो जाएगा दक्षिणी बिहार और बाढ़ प्रभावित क्षेत्र भी दक्षिण बिहार को ही माना जाता है। उसके बाद में भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सतहत्तर का जो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा अधिकेंद्र। उसके बाद में अठहत्तर नंबर क्वेश्चन करता है निम्नलिखित में से किसे सर्वाधिक खतरनाक सुखाड़ माना जाता है? तो देखिए कृषि सुखाड़ को सबसे खतरनाक सुखाड़ माना जाता है। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर उनासी कहता है कि बाढ़ से हानि होती है। तो देखिए बाढ़ से जो हानि है वो फसलों को भी होती है, पशुओं को भी होती है और भवनों को भी होती है। यही कारण है क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा इनमें से सभी को। उसके बाद में कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक आपदा है? देखिए सांप्रदायिक दंगा ये भी आपदा है लेकिन ये मानवकृत आपदा है। आतंकवाद, परमाणु विस्फोट ये सभी सभी मानवकृत आपदा है। लेकिन प्राकृतिक आपदा की बात करेंगे तो ये सुनामी हो जाएगा, सुनामी ज्वालामुखी विस्फोट, भूकंप महा भूकंप हो गया, उसके बाद में ज्वालामुखी विस्फोट हो गया, बाढ़ हो गया, ये सब होता है प्राकृतिक आपदाएं।
आशा करते हैं कि आज का यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो हमारे इस YouTube channel math and magic tips को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए VVI question के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।